सुजानपुर में आयोजित होने वाले रास्ट्रिय होली मेले के लिए सुजानपुर प्रशासत युद्ध स्तर पर काम कर रहा है इसी कड़ी में मेला मैदान में व्यापारिक प्रतिस्थान बेचने के लिए खुली बोली लगा अगर व्यापारी वर्ग को भूमी उत्पलब्द करवाई जा रही है नायव तहसिलदार रमेश चांदला तहसील कल्यान अधिकारी राकेश पुरी वन नगर परिशद अधिकारी संजै कुमार की अगवाई में खुली बोली संपन करवाई जा रही है मेला एवं उपमंडल अधिकारी हरीश गज्जु ने बताया 6-11 मार्श तक प्लॉट बेचने का काम किया जाएगा बीते दो दिनों में लगभग 20 लाख रुपई की प्लॉट बेचे जा जुके हैं जबकि शुकरवार को तीसरा दिन शेश है ऐसे में अधिक से अधिक लोग मेले मेव्यापार करने के लिए आए कम दामों पर उन्हें भूमी उपलब्द हो इसका पूरा ख्याल रखा जा रहा है प्लॉट नमबर 19 सूरज को प्लॉट नमबर 20 प्लॉट नमबर 20 प्लॉट नमबर 20 के लिए क्या कोई बोली देने का हिच्छुक है प्लॉट नमबर 20 प्लॉट नमबर 20 पंक गौरब पुचुन्यों सर्फिया गौरब 5500 गौरब 5500 प्लॉट नमबर 20 प्लॉट नमबर 20 प्लॉट नमबर 20 के लिए नहीं, नहीं नहीं कोई नहीं बोर रहा अभी प्लाउन नमबर 23, 1, 2, 3, पासिज प्लाउन नमबर 24 प्लाउन नमबर 24 प्लाउन नमबर 24 दिवे हिमाचल टीवी के लिए सुजानपूर से गौरव जैन की रिपोर्ट